Hello guys, this is Mohit Ahirwar और अपन पिछले लेक्चर में देख चुके हैं कि किस तरह से एंटीबॉडीज़ कितने टाइप की थी, इम्यून सिस्टम का मैंने बताया था। फिर उसके बाद आपको humoral immunity बताई, humoral immunity के रिस्पॉन्स देखे और उसके बाद अब मैं देख बताने वाला था आपको डेवलपमेंट ऑफ humoral immunity. तो इस ये तीन से चार स्टेप में होता है इसका पूरा प्रोसेस कंप्लीट। इसमें किस टाइप की सेल्स इन्वॉल्व होती हैं, किस टाइप के रिसेप्टर इन्वॉल्व होते हैं और क्या एंटीजन के साथ होता है वो अपन को देखना है, ठीक है। सबसे पहले एक एंटीजन एक सेल मैक्रोफेज के पास आता है, ठीक है। एंटीजन उसके पास आता है तो उसकी क्या प्रोसेसिंग शुरू हो जाती है। मैक्रोफेज पे एक स्पेशल टाइप ऑफ रिसेप्टर पाए जाते हैं जिनको बोलते हैं एम एस सी टू और एम एस सी वन, दो रिसेप्टर होते हैं, ठीक है। मैं तो ये दोनों क्या है, उसको सबसे पहले एंटीजन को एक्सेप्ट करते हैं और एंटीजन उसके अंदर प्रोसेस्ड होने लगता है, ठीक है। एंटीजन प्रोसेस होने के बाद उसको क्या बोलते हैं अपन, प्रोसेस एंटीजन। ये मतलब कोई प्रोटीन रिकॉग्नाइजेशन ये चीज़ें होती होंगी उसके अंदर, तो एंटीजन की प्रोसेसिंग होती है। एंटीजन की प्रोसेसिंग होने के बाद जिस सेल में चल रही होती है उस मैक्रोफेज को बोल देते हैं अपन एंटीजन प्रोसेसिंग सेल, ठीक है। प्रोसेसिंग के बाद क्या बन जाता है अपन का प्रोसेस एंटीजन। अब प्रोसेस एंटीजन बनने के बाद वह एंटीजन क्या होता है, दो तरह की सेल पाई जाती है, एक तो ये टी सेल टी सेल्स होती हैं और एक होती हैं बी सेल्स। ये दोनों की दोनों सेंस सेंसिटाइज हो जाती हैं एंटी जो प्रोसेस एंटीजन है। तो जो टी सेल पे पाए जाते हैं T cell receptor, T S T C R means T T cell receptor, और बीटा बी सेल्स पे पाए जाते हैं बी सेल रिसेप्टर। तो ये करते हैं प्रोसेस एंटीजन को क्या करते हैं, इस पर अटैच हो जाते हैं। तो जो अपन की टी सेल्स रहेंगी, टी सेल्स भी इसके साथ में काम करती हैं बी सेल्स के। तो टी सेल्स आपकी क्या ब्लास्ट सेल प्रोड्यूस करेंगी, वो अपने ब्लास्ट सेल प्रोड्यूस करेंगे, ये अपनी ब्लास्ट सेल प्रोड्यूस करेंगी। ब्लास्ट सेल वो हैं जो साइज में बढ़ जाती हैं और अपने आगे वाली सेल्स को आसानी से प्रोड्यूस करें। तो ये क्या सेंसिटाइज बी सेल और सेंसिटाइज टी सेल क्या करेंगे, अपनी अपनी ब्लास्ट सेल प्रोड्यूस कर लेती हैं। अब टी सेल्स क्या क्या कौन कौन टाइप की सेल्स प्रोड्यूस करती हैं, तो killer T cell, suppressor T cell जिसको अपन क्या बोलते हैं C D eight T cell, ठीक है, memory T cell, helper T cell, helper T cell को ही बोलते हैं अपन C D four T cell. तो ये ध्यान रखना, ये आपको वाइवा में भी पूछा जा सकता है सी डी फोर क्या होता है और सी डी एट क्या होता है। अब जो सी डी फोर है वो क्या करती है, beta cell group growth factor निकाल के, जो कि इंटरल्यूकिन टू होता है, किसको देती हैं, ये बीटा सेल बी सेल वाले ब्लास्ट सेल को देती हैं। बी सेल वाला ब्लास्ट सेल जो होता है वो क्या करता है, दो टाइप की सेल्स प्रोड्यूस करता है, एक प्लाज्मा सेल और क्या करते हैं मेमोरी बी सेल। जो मेमोरी बी सेल्स के रिस्पॉन्स में काम आती हैं, और जो प्लाज्मा सेल्स रहती हैं वो क्या करती हैं, इन एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन करते हैं, जो एंटीबॉडीज़ क्या करते हैं, एंटीजन्स को अंदर घुसने से रोकते हैं। तो इस तरह से इसकी मैकेनिज्म रहती है पूरी। ये आपको नोट्स में मिल जाएगी, मैं आपको डाल दूंगा, जो टेलीग्राम पर मिल जाएगी आपको, ठीक है। अब अपन देखते हैं इसके नोट्स। तो सबसे पहले अपन को यही देखना है stage of development of humoral response, humoral immune response. It is mediated by antibodies, so called antibodies mediated immunity. Antibodies के द्वारा मीडिएट होती है, इसलिए एंटीबॉडीज मीडिएटेड कहा, ठीक है। तो इसमें स्टेप कितने इन्वॉल्व होते हैं, तो पांच स्टेप होते हैं इसमें। Antigen processing and प्रेजेंटेशन, सबसे पहले एंटीजन को प्रेजेंट किया जाता है कि हाँ ये चीज़ घुसी है अंदर बॉडी के अंदर, उसकी प्रोसेसिंग की जाती है ताकि वो जो अपन के सेंसिटाइज सेल होती हैं उनके रिसेप्टर पे अटैच हो पाए। Recognition of antigen by lymphocyte, तो वो लिम्फोसाइट पाई जाती हैं बी टी दोनों की दोनों लिम्फोसाइट जो सेंसिटाइज होती हैं वो क्या कहती है, रिकॉग्नाइज करती हैं। उसके बाद क्या होता है, उन लिम्फोसाइट्स का एक्टिवेशन होता है, तो एक्टिवेट हो जाएंगी, सेंसिटाइज होकर एक्टिवेट हो जाएंगी और production of antibodies. Activation means वो क्या ब्लास्ट सेल में कन्वर्ट हो जाएंगे और ब्लास्ट कन्वर्ट होकर क्या है प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज़ करेंगी। अब जैसे ही एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन हुआ तो एंटीबॉडीज़ क्या करेंगे, उनको इनएक्टिवेट कर देंगे, किनको, एंटीजेंस को, ठीक है। तो अपन देखते हैं सबसे पहले क्या होना है। Antigen processing and presentation. Once the antigen enters body it is phagocytosed by macrophages. तो ये मैक्रोफेजेस के द्वारा खा लिया, फैगोसाइटोस किया, फैगोसाइट कर लिया जाता है। The antigen polypeptides fragmented then combined with the M C H, M, M S C या M C S present in the macrophages and move to cell surface called processing of antigen and cell called anti, antigen presenting cell. तो ये अब भी देखा था अपन ने, मैंने बताया था आपको इस तरह से ये मैक्रोफेज के अंदर ये सबसे पहले फैगोसाइट्स किया जाता है और इसको क्या M C S two receptor M S C या M C S, M S C बोलना है, ठीक है, एम एच सी, इसके द्वारा इसको एक्वायर कर लिया जाता है और उसकी प्रोसेसिंग शुरू कर दी जाती है। तो इसको क्या बोलते हैं, एंटीजन प्रोसेसिंग सेल और एंटीजन प्रोसेसिंग इसमें शुरू हो जाती है। इससे क्या बनता है, प्रोसेस एंटीजन बनता है, ठीक। फिर उसके बाद क्या होगा, इसके बाद recognition of antigen by lymphocyte. तो अब जो एंटीजन है, जो प्रोसेस एंटीजन है, वो क्या काय पे अटैच हो जाएगा, लिम्फोसाइट पे अटैच होगा, या तो बी पे या टी पे। Process of binding of process antigen to specific receptor on the surface of lymphocyte is called recognition of antigen by lymphocyte. तो ये स्पेशल रिसेप्टर से बाइंड हो जाएगा। तो ये आप आसानी से देख सकते हैं कि ये कैसे अटैच हो रहा है इसकी रिसेप्टर साइट पे, इन दोनों रिसेप्टर साइट पे बाइंड हो जाएगा, ठीक है। फिर lymphocytes activation, the lymphocyte that have combined with the antigen are activated, that is lymphocytes become larger and look like a lymphoblast called blast formation. तो मैंने बताया था आपको कि इसके बाद क्या हो जाएगी अपन की ब्लास्ट फॉर्मेशन। तो सेंसिटाइज होके क्या हो गया अपन का ब्लास्ट फॉर्मेशन हो गया, ये दोनों का ब्लास्ट फॉर्मेशन मतलब बड़ी सेल बन गई। अब क्या प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज़, तो plasma cell so form secrete antibodies which are also called immunoglobulins. तो प्लाज्मा सेल्स क्या बनाती है, एंटीबॉडीज बनाती है, जिनको अपन क्या बोलते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन्स भी बोलते हैं। Each plasma cell product, produce about 2000 molecule of antibodies per second. इतनी ज़्यादा एंटीबॉडीज प्रोडक्शन करेंगे तो आराम से एंटीजन नष्ट हो जाएगा। It produce IgM initially then switch into on to IgG production. तो पहले आईजीएम प्रोड्यूस करेंगे उसके बाद आईजीजी, ठीक है, बिल्कुल आसान है समझने में। इनएक्टिवेशन ऑफ एंटीजन और अटैक फेज, अब एंटीजन को इनएक्टिवेट करना है तो last stop, last step involve inactivation of an antigen by antibodies. तो सबसे एंड में क्या है, इनएक्टिवेट किया जाता है एंटीबॉडीज़ के द्वारा। तो वो कैसे कर सकते हैं अपन लोग? तीन प्रोसेस होती है, एक इमोबिलाइजेशन, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम और एक होता है फैसिलिटेशन ऑफ फेगोसाइटोसिस। इसका आपको ज़्यादा मतलब अंदर जाने का कोस वो ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये चीज़ें मतलब याद कर लेनी है। इमोबिलाइजेशन में उसको मोबिलाइजेशन कम कर देते हैं, बॉडी में अलग अलग जगह फैल ना पाए। कॉम्प्लीमेंट मीन्स कोई सब्सटेंस प्रोड्यूस किए जाते होंगे सेल्स के यानी एंटीबॉडीज़ के द्वारा, जिनके द्वारा उनकी ग्रोथ रोक दी जाए, या और फैसिलिटेशन ऑफ फेगोसाइटोसिस, तो इसको फेगोसाइटोसिस भी कर लिया जाता होगा। तो इस तरह से उसकी एंट्री को रोक दिया जाता है और अपन की बॉडी की सुरक्षा humoral immunity कर लेती है। ठीक है, थैंक यू गाइस।